मथुरा के श्री कृष्ण जन्मभूमि मामले में हिंदू पक्ष के वकील आशुतोष पांडेय को पाकिस्तान से धमकी भरा फोन आया है। वह वृंदावन से पेशी के लिए हाईकोर्ट जा रहे थे। इसी दौरान उन्हें फोन पर केस से हटने को कहा गया। केस वापस न लेने पर उन्हें जान से मारने की धमकी दी गई है। उन्होंने इसकी जानकारी पुलिस को दी है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। बता दें कि आज ही हाईकोर्ट में श्री कृष्ण जन्मभूमि से जुड़े मामले की सुनवाई होनी है। आशुतोष पांडेय को धमकी भरा फोन उस समय आया जब वे वृंदावन से हाईकोर्ट के लिए निकले थे। इसी दौरान उन्हें व्हाट्सएप पर फोन आया। दावा किया जा रहा है कि उन्हें पाकिस्तान से फोन आया था। मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस के होश उड़ गए। इससे पहले फरवरी में भी उन्हें पाकिस्तान से धमकी भरा फोन आया था। इसकी उन्होंने शिकायत भी दर्ज कराई थी। केस की पोषणीयता को लेकर सुनवाई आज। बता दें कि श्री कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह केस की पोषणीयता को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट में आज सुनवाई होनी है। इसमें दावा किया गया है कि शाही ईदगाह मस्जिद का निर्माण कटरा केशव देव मंदिर की तेरह दशमलव तीन सात एकड़ भूमि पर किया गया है। इस मामले में मुस्लिम पक्ष की ओर से हाईकोर्ट में कहा गया कि वादी हिंदू पक्ष उस भूमि के मालिकाना अधिकार की मांग कर रहा है, जो उन्नीस सौ अड़सठ में श्री कृष्ण जन्मस्थान सेवा संघ और शाही मस्जिद ईदगाह के प्रबंधन के बीच हुए समझौते का विषय था। उन्नीस सौ अड़सठ में क्या हुआ था समझौता? उन्नीस सौ इक्यावन में श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट की ओर से तय किया गया था कि भव्य मंदिर का निर्माण किया जाएगा। इसका प्रबंधन ट्रस्ट की ओर से किया जाएगा। उन्नीस सौ अड़सठ में श्री कृष्ण जन्म स्थान सेवा संघ नाम की संस्था गठित की गई। इस जमीन का मालिकाना हक किसी के पास नहीं था। उन्नीस सौ चौसठ में इसे लेकर एक सिविल विवाद दायर किया गया। उन्नीस सौ अड़सठ में ट्रस्ट ने मुस्लिम पक्ष के साथ समझौता कर दिया। इस समझौते में मुस्लिम पक्ष ने अपने कब्जे की कुछ जगह मंदिर के लिए छोड़ी और उसके बदले में वहीं पास स्थित जगह उसे दे दी गई।